आज हम बात करेंगे राज्यक उत्पत्ति का मार्क्षवादी शिद्धान्त क्या राज्ये की उत्पत्ति का मार्क श्वादी शिद्धान्त इससे पहले मैंने राज्ये की उत्पत्ति के संधर्म में छे सिद्धान्त अप्लोड कर दिये हैं राज्ये की उत्पत्ति का उंदैवी सिद्धान्त राज्ये की उत्पत्ति का शक्ति सिद्धान्त सामाजिक शम्जोता सिद्धान एतियसी क्या विकासवादी सिद्धान और आज हम ले रहे हैं राजय की पत्तिका सात्वा सिद्धान मार्कशवादी सिद्धान प्राणोंशी प्यारी विद्धियार थीू शरकृति दिन जो मैं एक लेक्टर मेरी यूटूब चैनल पर अप्रोड करता हूं उसके जानका लिएक शूचन आपको प्राप्ट हो सब्सक्राइब कर दिया होगा Thank You very much सब्सक्राइब कुछा सब्गार्ज给我 विद्रिभार्टियों से तो इस के बारे में निश्यत रूप Say प्रशन जाता है मैं आपको मार्ग्षवादी सिध्धानत इतने पेतर रूप में समझाऊंगा किस से बार किस रूप में कोई प्रशन नहीं वनेगा चलिए प्राणों से पहरे विधिहारतियो नोट करेंगे राज्य की उत्पत्य का मार्क शुवादी सिद्धान्त क्या राज्य की उत्पत्य का मार्क शुवादी सिद्धान्त इसके लिए मैंने यहाँ पर आपके लिए डाइग्राम बनाया है इस डाइग्राम के माद्दम से हमेश सारी बाते समझ जाएंगे कैसे देखेगा मैंने यह नोट किया है मार्क श्वादी सिद्धान्त इसका मतलब क्या है सबसे पहले नोट किया है मैंने क्रांती करें दिरस्टिकून अर्तात वास्ते में राज्य की उत्पत्य की संधर्व में जो विभिन सिद्धान्त दिये गए हैं जिन में से मैंने आपको साथ सिद्धान्तों की चर्चा के सात्वा आज चल रहा है 6 सिद्धांत मैंने अपलोड कर दिये हैं जैसे देवे सिद्धांत, सक्ति सिद्धांत, मातर सतात्मक सिद्धांत, पितर सतात्मक सिद्धांत, सामाजिक समझोता सिद्धांत, और एतियासिक या विकासवादी सिद्धांत, तो ये 6-6 सिद्धांत हैं, राज्ये की उत्पत्त पूल रूप में एक ऐसी समाज वियस्ता की स्थापना चाहता है, जिसके अंतरगत वास्तों में वरग विहीन और राज्ये विहीन समाज की स्थापना होगी, आर्थ ना कोई वरग होगा, ना कोई राज्ये होगा. परन्तु राज्ये कित्पत्ति कैसी हुई है? राज्ये कित्पत्ति के बारे में मार्च्वादी सिद्धान कहता है कि राज्ये का जनम वरग संगर्ष के कारण हुआ है, किसके कारण हुआ है? वरग संगर्ष के कारण हुआ है. यह बात आपको नोट करनी है. जाकि अन्ने पी सब्सक्राइब करें राज्य वरक संगर्ष की उत्पत्य नोट करेंगी राज्य वरक संगर्ष की उत्पत्य आपसे एक्जामें पूछी जा सकती है यह बात तो मार्श्वादी समाज़ेवस्ता है कि अंतरまた वास्ति वास्ति कर्व हो nhất नहीं उत्तर सवामें अपसों होता एक्यों क्यूंकि हाप वास्ति क्रूप संपत्य का प्रादुर्भाव हो जाता है और तीसरा जो चरणाता है वैं सामन्ता आता है सामन्त आवस्ता कि अंतरगत वास्तौकर्प में सामन्त और शरवहरा अर्थात पुझी पति और सिर्मिकोई के मद्दे शंगर्ष होता है उसके बादें पांची वहस्ता आती है संकर्मन कालियन अवस्ता जिससे की सारवहरा वरक की अवस्ता कहा जाता है इसके अंतरगत सिर्मिक और मजदूर वास्तिक रूप में पुझी पति वरक का स इसके बाद में चटीय वस्ता आती है जिसको की समय दिया वस्ता कहा जाता है तो मार्ग श्वाद वास्तुवी गुरूप में राज्ये के संधर में ये छह चरणुई की चर्चा करता है इन छह चरणुई के उपर मैं अलग से लेक्षर अपरोड करूगा यहां तो मैं इनके संकेत दिया जिससे की मेरी प्रणुशी प्यारी उध्यारती इस बात को समझ सके क्या कि राज्ये वास्तुवी गुरूप में वरग संगर्ष की उत्पत्ती है अब हम एक एक बात को लेते हैं सबसे पहला यह है कि मार्ग श्वादी जो सिद्धान्त है वह एक्तरांती कारी भी एक राज्यक उत्त पति वरग संगर्ष के कार्ण ऀए आप आगे बढ़ते हैं वास्तुवी गुरूप में मार्ग स्वादी सिद्धान्त Key उपसिधी मात्र है अर्थात राज्यक उत्तती का बाति से उपसिद्धी मात्र मानता है मतलब एतिहासिक बहुतिक वाद की उपसिद्धी मात्र मानता है किसको राज्ये को एतिहासिक बहुतिक वाद क्या है इसके उपर मैंने अलग से लेक्षर अपलोड कर रखा है आप हमारी playlists में देख सकते हैं किसे meansए पसमी राजनीतिक विचारकों के अंतरगत बेटा आगे मैंने लिखा है वरग संगर्ष की उत्पत्ती है अर्थात मार्ग श्वादी शिद्धांत कहता है कि राज्य वरग संगर्ष की उत्पत्ती है ये है मूल बात तो, राज्य वरग संगर्ष की उत्पत्ती है, किसने कही ये बात? मार्टशवादी पिचारदारानी, मार्टशवादी सिधान्त ने, नेक्स्ट, राज्य जनता की सनस्ता ने होकर संपत्तिवान वरग की सनस्ता है, ध्यान दीजीगा, मार्टशवादी सिधा जो मूल बात है मतलब मार्ट्षवादी सिddhahn का साप कहना है जो राज्य है वह जन्ता की सनस्ता नहीं है वह जन्हित में कारे करने वाली सनस्ता नहीं है बल्कि वासुनिक रूप में यह तो संपत्वादी लोगों की सनस्ता है जो संपतिहीन वरग का दमन और सोशन करती है इसलिए मार्ग्षवादी सिद्धान रज्य को एक सोशन कारी सनस्था मानता है एक दमन कारी यंत्र मानता है मतलब रज्य को एक दमन कारी यंत्र मानता है एक सोशन कारी यंत्र मानता है एक सोशन का साधन मानता है किसको राज्य को कौन मानता है मार्क्षवादी सिधान्त माता है मतला मार्क्षवादी सिधान्त वास्तिक रूप में राज्य को समपतिवान वर्ग की सनस्था मानता है और समपतिहीन वर्ग का दमनवय सोशन करने वाला यंतरिया सनस्था मानता है कौन मार्क्षवादी सिधा यास अब हम आगे बढ़ते हैं सात्वा सिद्धान्त यहां से सुरू कर रहे हैं किया राज़ी कुत्पत्तिका मार्च्वादी सिद्धान्त बैटा इसकी प्रस्ट भूमी मनाएंगे पहले हम मैंने यहां पर इसकी प्रस्ट भूमी और इसके समर्था की सब बाते नोट कर दि कि राज़े ब्यक्तिका ही विराट रूप है अर्ता प्लेटो राज़े को एक स्वाभाविक प्राकर्तिक नेतिक सनस्ता मानते हैं कि किसी प्रकार से अरस्तु भी राज़े को एक स्वाभाविक प्राकर्तिक सनस्ता मानते हैं और अरस्तु कहते हैं कि राज़े परिवार का विराट रूप है अंतरह डिफ्रेंस है अरस्तु कह रहे हैं कि राज्य परिवार का विराट रूप है प्लेट्टु कह रहे हैं राज्य व्यक्ति का विराट रूप है दोनों ही राज्य को नैतिक सनस्ता मानते हैं दोनों ही राज्य को स्वाभाविक प्राकरतिक सनस्ता मानत बात आपको नोट करने जैसा कि अरस्तु ने काए है क्या राज्य का जनम धीन की आवशक्ताओं के लिए हो और सद जीवन की प्राफ्ति के लिए अस्तित्म में बना हुआ है और यह बात तो अरस्तु प्लेटो निक्या काए यह किा? तो चट्टानू ना ओक्ति का ही विराठ रूप है कौन का रहा है प्लेटो कर रहा है बात और अरस्तु यह दोनों ही राज्जे को एक नहीं तीक्स और प्राइटिक सनस्ता मानते हैं तो करेंगे यहां पर एक्जामिय प्रसंद पूछा जा सकता है अगली बात आती है लास्की एचिजे लास् जो की अंतिम पुस्तक है और प्रतम पुस्तक है रिपबलिक है मतलब प्लेटो की रिपबलिक और लाज्ज यह सबसे महत्वपुने प्रतम रिपबलिक है अंतिम लाज्ज है ठीक है और अरस्तु की सबसे महत्वपुने विस्व पुस्तक है पॉलाडिक्स और लास्की की सनस्था माना है आपसे एक्जामिक पूछा जा सकता है अब हम बात करते हैं मार्ष की कार्ल मार्ष की या मार्ष वादी शिद्धान्त की अम मार्ष क्या कह रहे हैं मार्ष कह रहे हैं कि आदुनिक राज्य की कार्य कारणी समस्त पूझी पतियों के सामाने कार्यों का प्रबं करने वाली समीती होती है क्यों समीती मात्र है इसकी जो ये आदमिक राजी के कारे कारणी समस्त पूंजी पत्यों के सामाने कारियों का प्रबंद करने वाली समीती है मतलब वास्तों में जो राज्य है वो पूंजी पत्यों के सामाने कारियों का प्रबंद करने वाली समीती मा कौन करें मार्श करें इसका मतलब वास्ता में यह बात सही है कि यह संपत्ति वान वरग की सनस्ता है जो संपत्ति हिन का दमन वे सोशन करती है यहां पर मार्श के इस वैक्यान से बात इस पस्ट हो रही है अगली बात एंजिल्स हैं एंजिल्स कहा रहे हैं एंजिल्स कि नोकर्शाही तथा अधाल दोरा भी दास्ता में रखते हैं अब देखेंगे फिर से दोराडों में इसको, एनजिल्स कह रहे हैं कि पूझी पती वरग, क्या पूझी पती वरग, चुकि वास्तों में मार्क्स वादि सिद्धान्त संपत्तिवान वरग की ही ये सनस्ता मानता है किसके लिए संपतिहीं लोगों का सोसन करने वाली सनस्ता मानती है और संपतिवान वरग की समर्थक सनस्ता है ये और संपतिवान वरग ने अपनी रक्षा के लिए अपने धन की रक्षा के लिए अपने जियोन की रक्षा के लिए ही राज्य नामक सनस्ता की स्थापना किये पुलिश नियाले कानून की स्थापना किये किसने संपतिवान वरग ने अपनी रक्षा के लिए किये ये बात मार् रखतें और इसे के साथ में यहां बलकी राज्य की सक्ति द्वारा नोकर बाले के द्वारा भी दास्ता委ंसे में चीन को रखतें commercials क्यों कि शिर्मिक होते मजदूर होतें जो संपतीहिए इसले even रोप में जो राज्य है वो एक सोशन कारी सहनस्ता है किया राज्य को करें यह मार्शवाधी सिद्धांत है यह एंजेbis के एक चैन से इसपेश्ट ऑ जाता है बेटा इसके बाद यह तो है फिर एंजिल्स कह रहे हैं यहां एंजिल्स ही कह रहे हैं क्या कह रहे हैं कि राज्य केवर स्वामियूं भू स्वामियूं जो जमीन के मालिक होते हैं श्वामियूं भू स्वामियूं तथा उंजी पत्यों की सोसित वरग श्रिमिकूं और क्रशकूं के विरुद्ध संग्टि कि हुई एक सोषी त्वारक कि या सोशी तवारक श्रीमिकून और थो कि विरूद संग्टित सामुइख सक्टिक ऊहत्र तोर कूछ से नहीं है मतलब वास्तिवी के रूप में राज्य क्या है स्वामियों भू स्वामियों तता पूजी पत्यों की शोशी तुवारग शिर्मिकूं और किर्शकों के विरुद संग्टित सामुएक सक्तिक अतरिक कुछ नहीं है मतलब वास्तों के रूप में किर्शकूं, सिर्मिकूं, मजदूरूं का शोषन करने वाली सनस्था मात रहे किसने कही यह बात एंजिल्स ने कही है इसके बाद इसमें पुने फिर एंजिल्स कहा रहे है कि राज्य संग्टित अत्याचार के अत्रिक्त कुछ नहीं है यह एक्जम पूछ लिया जाता है यह भी एंजिल्स ने कहा है कि राज्य संग्टित अत्याचार के अत्रिक्त कुछ नहीं है मतलब वास्तों में राज्य एक ऐसी संग्टित सनस्था है जो सिर्मिक और मजदूरूं का शोषन करती है उन पर अत्याचार करती है यह तो बेटा एंजिल्स की एक व्यक्यांस ही होगी दूसरी व्यक्यांस ही होगी और तीसरी व्यक्यांस ही होगी यह तिनों बाते जो कहिए वो एंजिल्स ने ही कहिए नौट करेंगे इसके बाद में राज्य की उत्पत्ति का जो मार्क्सवादी सिध्धान्त है बाई जो ये कहता है कि वास्तों में राज्य वरक्संगर्श की उत्पत्ती है तो इसके मुख्य समर्थक कौन कौन है इसके मुख्य समर्थक काल मार्क्स नोट करेंगे काल मार्क्स, एंजिल्स, लेलीन, इस्टालीन, माउथ से तूंग तो ये चार इसके मुखे शमरत है कि नाम नोट करेंगे इसके बाद में आगे बढ़ते हैं राज्य एक वरग संग्ठन है आप नोट करेंगे हैं मतलब वास्तवी कुरूप में यहां राज्य जो है एक वरग संग्ठन और ऐसा संग्ठन है जो की मजदूरूँ, श्रिम्यकूँ, संपतिहीन, शक्तिहीन, दुर्बल, कमजोर वरगों का शोशन करता है इसलिए राज्य एक शोशन का यंतर है कौन कहता है यह मार्क्षवादी सिद्धान कहता है चलिए नोट करते हैं राज्य एक वरग संग्ठन है और इसका उत्देश सम्पन वरग के हित्यों की सुरक्षण करना है द्याम्दे, राज्य एक वरग संग्ठन है और इसका उत्देश मतलब राज्य कवदेश शत्ताधारी जो सत्ता में है तथा आर्थिक साध्यों से संपन जो संपत्ति साली है धनवान है वरक के हित्व की सुरक्षा करना है मतलब ये केवर सत्ताधारी और जो संपत्ति साली व्यक्ति है उनके हित्व की ही सुरक्षा करता है कौन राज्य इसल शोषनकारी अंतर है और राजिक प्रत्रिम सनस्ता है अगली बात जैसे जैसे उत्पादने के साधने परिवर्थन आया वैसे वैसे वरगों के बीच ऐसमांता भी बढ़ती गई। द्यान दे बेटा जैसे जैसे उस्तुपादने के साधने परिवर्तन आया वैसे वैसे वर्गों के बीच ऐसामानता भी बढ़ती गई यहां पर वास्तविक रूप में जब हम काल मार्गों के दोरा जो राज्य के विभिन चरन बतलाए गए हैं यहां राज्य के विकास के जो मार्ग श्वादी चरन बताए गए हैं उसके अंतरगा च्छे चरन आते हैं च्छे चरन में यहां मैं एक एका नाम लूँगा मतलब जैसे जैसे इस्तुपादन के साधने परिवर्टना आया वैसे वर्गों के बीच ऐसामानता भी बढ़ते गई तो यहां वास्तम में च्छे मार्ग श्वादी चरन बता गए हैं काल मार्ग ने च्छे चरन बता गए हैं अब पहले आदिम आवस्ता आती है आदिम आवस्ता में संपत्य का प्रादुर्वाव नहीं होता है इसलिए किसी भी रूपने को या समानता नहीं होती है उसके बा पूझी वाद्य वास्ता वास्ता उसके पूझी पतियोंकरी संक्रवाइथ। जोब श traveling वास्तियोंकरी को सेים नहीं रहता है और जो छटी अवस्ता आती है वास्तिय कुर्प में सामयदी वास्ता आती है जिसके अंतरगत वास्तों में कोई वरग नहीं होता है इसलिए यह वरग विहिन समाज कहलाता है और जब कोई वरग नहीं होता है तो वरग शंगर्ष नहीं होगा और वरग शंगर् बसता होगी जिसमें ना वरग होगा ना राज्य होगा ठीक है मिटा तो जैसे जैसे सुत भादर के सादर ने परिवरतनाया वैसे वज़ेंए वरगों की बीच ऐसा मानता भी बढ़ती गई और राज्य निश्पक सनस्ता के रूप में नहीं बल्कि एक वर्ग सनस्ता के रूप में कारे करता है मतलब आक्षवादी से दांत का काना है कि राज्य निश्पक से सनस्ता के रूप में कारे करता है बलकि एक वरक सनस्ता की रूप में कारे करता है तो वास्तविक रूप में जो संपत्ती साली होते हैं जो सत्ताधारी होते हैं राजे उनके समर्थन में ही कारे करता है इसलिए सत्ताधारियों के दवारा और विशेशकर जो संपत्ती साली वरग है उनके दवारा अपने जीव स्थापना की गई इनका प्रियोग рол respectively को जारी को जारी रखने के लिए किया जाने लगा यह बाय्ट में राज्जे को इस्थाफ़ना की गई है वह सल्पत्ति शालिं वरक्षान जीवन और संपत्ती की रक्षाक लिए की गई है और इसके लिए इन्होंने पुलिस सेना कानून नियाले सायते और धर्म की स्थापना की और इनके द्वारा वास्तों में जो ये संपत्ती ही वरग हैं या जो मजदूर सिर्मे के इनका शोशन दमन और अत्याचार लगाता जा वरग आता है वरगह संपत्ती साली वरग होता है अपनी शुरक्षा के लिए पुलिस न्याले काणून इनकी स्थापना करता इसलिए राज्य वरग्ष की उपजे और यह वरगह संपत्ता है यहां मैंने उपर लिख में भी रखा है कि राज्य एक वरक्षंग्ट ने क्यों कि इसका उद्देश सत्ताधारी तता आर्थिक साधनों से संपन वरक के इतों की सुरक्षा करना है इसलिए राज्य वरक्षंग्ष की उपजए और यह एक वरक्षी सनस्ता है चोंकि यह केवल संपत्ती सारी लोगों की और सत्ताधारी लोगों की ही रक्षा करता है यह मार्षवादी शिद्दानत कहता है इसके बाद हम काल मार्ष ने पुने फिर कहा है राचीन काल में राज्य दासूं के मालिकों का अब जैसा कि मैंने च्छे चरण बताए थे न आपको यहाँ पर च्छे चरण तो उसमें कुछ का संकेत दिया गया है बाकी मैं अलग से च्छे चरणों के लिए लेक्षर अपलोड करूँगा राचीन काल में राज्य दासूं के मालिकों का राज्य था मतलब यहां वास्तवी कृप में जिसकों की दास अवस्ता का जाता है जिसमें स्वाम यह थे राज्य मजदूरों का सोशन करने के लिए पूंजी पती वरग का एक शाधन है यह बात किसी ने कहिए काल मार्गस ने कहिए मतलब मूल बात यहां यह है कि केवल आदिम अवस्ता को छोड़ करके और एक संकर्मन कालिन अवस्ता जिसके अंतरगत वास्तिनी के वास्तिक रूप में कटे चटे दो वरग थे और इनमें आपसी में वरग शंगर्स रहता था अर्थात जो संपत्ति साली होता था जो सत्ताधारी होता था वो वास्तिक रूप में संपत्ति हीन और जो सत्ता में नहीं होते थे उनका शोषन किया जाता था यह काल माक्ष का क करें कि राजी वर्गू के मद्धे उपजे विरोधू के एस समन्वे का परिणाम और अभी व्यक्ति है मतलब वास्टी ग्रूप में जो वर्गू के मद्धे वरक शंगर्ष हो रहा है इसका कोई समाधान नहीं हो सकता इसका कोई समाधान नहीं हो सकता इसलिए राजी वर्ग संगर्ष की ही उत्पत्ती है यह बात लेलिन कह रहे हैं इसके बाद में काल मार्क्स और एंजिल्स दोनी मिलकर के कह रहे हैं कि अब तक का इतियास अर्थात राज्य का इतियास अब तक का इतियास वरक संगर्ष का इतियास है कौन कह रहे हैं यह बात दोनी कह रहे हैं मार्क् वरग विहिन और राज्य विहिन अवस्था होगी अर्थात एक ऐसी समाज वे वस्था होगी जिसमें ना कोई वरग होगा ना कोई राज्य होगा तो अब तक का इतियास वरग संगर्ष का इतियास है शावतंत्र व्यक्ति दास कुलीन और जनशाधारन जागिरदार वे गरीब किसान व्याप्यारिवे कारिगर पुझी पतीव है शर्वहारा एक सबद में शोसक वै शोशित एक दूसरे के विरूद आव उनली और शोड़ागा क्या मतलब कि अब तक का इतियास वरग संगर्ष का इतियास है मतलब अब तक उसे मद्ध कि वरग संगर्ष कए पीज में होता है उसके बाद में जागिरदार वए गरीब किसान अर्थात सामंत वादियावस्ता के अंतरगत उसके बाद प्यायर होता है फिर पुण्जी पत्तिवा सरवहरवा रक्ये मद्य संगर्श होता है और इसको एक शबत में कह सकते हैं कि हमेशा सोसक व्याजित एक कि वास्तिक रूप में सत्तामनी होते हैं और जो की संपत्ति हीन होते हैं इनका सोशलिक किया जाता है इसलिए एक सब्द में कहा जाया तो यह कह सकते हैं कि सोशक वैसोशित एक दूसरे की विरुद एवेराम युद्ध करते रहें यह बात मार्ग्षवै एंजिल्स ने कही है तो इसलिए अंत में आप निश्कर से निकालेंगे कि मार्ग्षवादी सिद्धान ते एक काता है कि राज्यक उत्पत्ती वास्तिक रूप में वरग संगर्श के कारणी है अरतात राज्ये वरग संगर्श की उत्पत्ती है इन सब बातों से यह बात इसमस्ट हो जाती है कि बाद में राज्य कुछ पत्ति का जो मार्षवादी सिद्धान ते इसके लक्षन लेते हैं चलिए आप इनको जल्दी से कर देते हैं नमबर एक राज्य एक वरग सनस्ता है वास्तिक रूप में मार्षवादी सिद्धान राज्य को एक वरगे सनस्ता मानता है क्यों मानता है क इस परस्ट रोग है मार्टषवाति सिद्दान तो इस परस्ट का है कि राज्य वरक संगर्स की उत्पत्ति है अर्थात यहां आपने देख लिया है कि वास्तिक रूप में सोसक व्य सोशित एक दूसरे की वुर्थ अविराम युद्ध करते रहे हैं इसलिए राज्य वरक तरगती कोई जरूर नहीं है कि राज्य का विकास इसी तरीके स्वाज़ इस तरीके से मार्क्ष ने बता है वास्तिक रूप में वरग संगर्ष के अलावा अन्य तत्तों ने भी इसमें योगदान दिया है वास्तिक रूप में सहयो के कारण भी राज्य अस्तियतम में आया है तिसरा है राज्य का आधार शक्ति है राज्य का आधार शक्ति है मार्शवादी सिद्धान्त राज्य का आधार शक्ति को मानता है क्यों मानता है क्योंकि वास्तिक रूप में जो संपत्ति वानवरग होता है वास्तिक रूप में जो संपत्ति हिन होते हैं उनका दमनवे परशन के लिए यह वास्तवी कुर्वे पोलिस शेना कानून और लयाले की स्थापना करते हैं इसलिए राज्जे का आधार शक्ति को ही माना गया है और इसके बाद में राज्जे जनकल्यान विरोधी सनस्ता है मार्शादी सिदान का कहना है चोंकि राज्य वराख संगर्ष की उपाज है राज्य वराख संगर्ष की उत्पत्ती है इसलिए राज्य जन कल्यान का विरू दिये क्यों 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 पुलिस कानून और नियाले का इस्तिमाल करते हैं इनको जन कल्यान से जन हिंद से कोई लेना देना नहीं है और छटा है संक्रन कालिन समय में राज्य वास्तिक रूप में संक्रन कालिन के अंतरगत जो सरवहरा वरग होता है वो पूंजी पतियों का सफाया करने में लगा रहत और जैसे ही पूंजी पती वरग का सफाय हो जाएगा तो इसके बाद में सामयवादी अवस्ता आ जाएगी जिसमें कोई वरग नहीं होगा इसलिए संक्रण कालीनी समय में भी वास्तिवी कुरूप में राज्य होता है लेकिन उस राज्य का लक्ष क्या होता है यहां पर किसी का सोशन करना नहीं है बलकि पूंजी पत्यों का सफाया करना है जिससे कि वरग विहिन समाज की स्तापना हो जाए और जब वरग विहिन समाज की स्तापना हो जाएगी कोई वरग नहीं होगा तो वरग संगर्ष नहीं होगा वरग संगर्ष नहीं होगा तो राज्य कोई वास्तिक रूप में यहां जो संपत्तिवान वार गय इन्हों ने अपने जीवन और संपतिक रख्षा के लिए पुलिष सेना कानून और नियाल ले की इस्थापना का प्रियोग किया है किसके लिए इनका जो मजदूर शिर्मिक इनका शोशन दमन और अत्याचार करने के बलकि राज्य एक प्रत्रिम शनस्ता है और शात्वा के बाद में आठ्वा है राज्य का लोप हो जाएगा बाकश्वादी सिदान का कहना है कि जैसे ही पांची अवस्ता आएगी जिसको की संक्रमन कालिन अवस्ता कहा जाता है या जिसको की सारहारा वरक के अधिनायक तंत यह स्के ob City से नहीं होगा इसी स्लटिम वरक शंगर्श होगा तो फिर राज्य स्वते स्माब तो जाएगा इसलिए वास्यक्रप्र राज्य का लुप हो जाएगा जिसको कि राज्य Krishna स्माज हो सनमाफ विजसता को जयेगा तो मतलब काल मार्वाइक है तो अंततो गत्वा राजे लुक्त रहे हो जाएंगे राजे सवाप्त हो जाएंगे क्योंकि राज Business नहीं करऊंगी के लिखेस्ट प्लोड करह remains इसके बाद में वहाँ डिटिल समझा दिया जाएगा इसके बाद में राज्य कुद्पत्ति का मारच्वादी सिद्धान ते इसमें क्या कम यह इसके आलोचनक की जाएगा नमर एक राज्य वरक्षंगर्ष का परिणाम नहीं है ध्यान दीजेगा बेटा वास्तिवी किसी एक कत्तों का योगदान नहीं होता है बलकि मैं ये कहा जा सकता है कि राज्य वरक्षंगर्ष का प्रिणाम नहीं राज्य कुद्पत्ति में अने को तत्तों ने अपना योगदान दिया है इसके बाद में दूसरी जो आलाचना है वह है आर्थिक तत्त पर अत्यदिक भल वास्तिवी ग्रूप में मार्ट्षवादी सिद्धानत ने आर्थिक तत्तों के पर सबसे ज़्यादा भल दिया है इसका कहना है कि वास्तिवी ग सादुनिम परिवर्तन होता है वैसे वैसे आर्थिक समंदों में भी परिवर्तन हो जाता है इसका मतलब ये केवल केवल आर्थिक तत्तों को ही प्रधार मानता है मतलब वास्तिवी ग्रूप में ये जब हम आधार और अधी रचना की बात करते हैं कि भी समाज विवस्ता का आधार होता है आर्थिक संबंद आर्थिक तत्व और आधार के बाद में जो उसका आधार शिला के उपर होता है जिसको अधी रचना कहते हैं मतलब आधार और अधी रचना आधार में आर्थिक संबंद आ जाते हैं उत्पादने के साधना आ जाते हैं और अधी कहना है कि जैसे जैसे आधार परिवर्तन होगा वैसे वैसे अधीर अचना में परिवर्तन होगा मतलब जैसे जैसे वास्तवी क्रूप में उत्पादने के साधने परिवर्तन होगा वैसे वैसे यहां जो अधीर अधीर अचना है अर्थात राजनिती धरम कानून इनके वास्तवी करूप में मार्शवादी सिद्धांत का कहना है कि जो चटी अवस्ता होएगी सामेव्यादी अवस्ता इसके अंतरगत किशी भी रूप में कोई वरग नहीं होगा अर्थात वहां वास्तवी करूप में वरग रहित समाज होगा अब यहां वास्ता में देखा जाए वह राज्य एक कल्यानकारी सनस्ता है ध्यान दीजिएगा अब वास्तम में जो मार्शवादी सिद्धानत है वह राज्य को केवले एक सोषनकारी यंत्र मानता है जबकि सचाही है कि राज्य कल्यानकारी सनस्ता है आधनुक समय में हम देखते हैं कि राज्य के दवरा जन कल्य से सम्मनित कारे करने वाली सनस्था भी है ठीक है पांचवाय राज्य का आधार बल नहीं है मतलब वास्तिक रूप में मार्षवादी सिद्धान राज्य का आधार केवल बल को मानता है सक्ति को मानता है जैसा कि यहां पर मैंने आपको कहा है कि संपत्ति साली जो वरग होता है पर अपने जीवन और संपतिक रक्षा के लिए पुलिस सेना, कानून और नयाले का प्रियोग करता है किसके लिए सिर्मिक और मज़़ों का सोशन दमन और अत्याशार करने के लिए लेकिन सचा ही है कि राज्य का आधार के और बल नहीं है बलकि इच्छ है किसने कहा है किराज्य का आधार शक्ति नहीं है बलकि इच्छ है नोट करेंगे तो पमंच आलोचना होगी चटी आलोचना है दो और अर गों का सिद्धान भी गलत है वास्तिक रूप में मार्क्सवादी सिद्धान केवल दो वर्गों का सिद्धान देता है ये वास्तों में जैसे आदे में वस्ता के अंतरगत तो संपत्य का प्राधुर्वाव नहीं होता है तो वहाँ पर कोई वर्ग नहीं होता है उसके बाद में दासवस्ता, सामंतिवस्ता और पुंजिवादिवस्ता, इन तीनों के अंतरगत, तीनों वस्ता के अंतरगत दो दो वरग होते हैं, लेकिन आलचकों का कहना है कि दो वरगों का सिध्धान्त भी गलत है, क्यों गलत है, क्योंकि जब हम वास्तिविक रूप में हमारे भारत के अंतरगयत मनु की मनुशमर्ति का अध्यन करते तो मनुशमर्ति के अंतरगयत वास्तिक रूप में चार वरगों का उलेक किया गया है जिसको कि हम एक प्रकार से चार वरण भी कहते ब्रामन चत्री ब्रामन चत्री वैसे और शुद्र तो चार वरगों की बात की की मैनों के दोरा पिलेटो के दोरा भी तीन वर्गों का उलेक किया गया है कौन कौन से जैसे दार्षनिक सास्यक वरक दार्षनिक सास्यक वरक नोट कीज़ेगा दार्षनिक सास्यक वरक शैनिक वरक उत्पादक वरक ठीक है मतलब यहां मानिय आत्मा की तीन तत्तों बताता है और आधुनिक समय में भी तीन वर्ग माने जाते हैं। उचवारक, मध्धम वारक और निमन वारक। इसलिए दो वर्गों का सिध्धान्त भी मार्क्स का गलत है। ठीक है बेटा। इसके बाद में अगला है सात्वा हीन्षा को बढ़ावा। वास्तिक रुप में जो मार्क्सवादी सिध्धान्त हैं, इसका कहना है कि पूझी पत्यों का सफाया बिना हीन्षा के तोड़ फोड़ के नहीं हो सकता। इसलिए सारहारा वरक को ये स्पैस्ट रूप में का रहा है कि पूंजी पत्यों का बल पुरक तरीके से सफाया कर दिया जाए क्योंकि जब तक बल का प्रियोग नहीं किया जाएगा तब तक पूंजी पत्यों का सफाया नहीं हो सकता है इसलिए वास्तों में जो मार्शवादी सिद्धान्त है वह हिंसा को बढ़ावा देता है और हिंसा को बढ़ावा देने वाला कोई भी सिद्धान्त है वास्तिक रूप में एक अच्छा एसरे सिद्धान्त नहीं हो सकता इसके बाद में आठवा है एवयवारिक सिद्धान्त है ये एवयरिक सिद्धान्त क्यों है क्योंकि वास्तिक रुप में मार्शवादी सिद्धान्त का कहना है कि जो राज्य की उत्पत्ति का सिद्धान्त है जिसमें कहा गया है कि राज्य वरग संगर्श की उत्पत्ति है त तो वास्तों में उस समय सराहरा वरक के दवारा अर्थात उस समय एक राज्य की भूमिकादा करेगा हूँ लेकिन वास्तों में वह एक सोशनकारी यंतर की रूप में नहीं होगा बलकि वो पूंजी पत्यों के सफाया करने के लिए ही होगा लेकिन वास्तों में यह बात सकते नहीं क्यों नहीं है क्योंकि यहां लाड एक्टन ने कहा है क्या कहा है कि सक्ति व्यक्ति को ब्रष्ट करती है और पूर्ण सक्ति व्यक्ति को पूर्ण रूप में ब्रष्ट कर डालती है इसलिए सरहारावरग भी इससे बच नहीं सकता क्या सरहारवर की जो क्रांती है या सरहारवर का जो अधिनायक कंत्र है वह है वीवास्तिक रूप में सक्ति के दुर्प्यूक से बत नहीं सकता किसने कि ये बात LART ACTOR के लाट अक्टन क्या करें कि सक्ति व्यक्ति को ब्रश्ट करती है और फूर्ण सक्ति व्यक्ति को पूर्ण रुप में ब्राइच पर डालती है इसको देख सकते हैं जैसे रूष में 1927 में करान्ति होती चीन में вечер पर इसलिए होती है कि भी किसने कि रूप में जो है यहां एक वरग वहिन समाज की स्थापना नहीं हो पाई उसके बाद में सविद संग का विक्टन हो गया पर आज भी हम देखते हैं कि सविद संग का विक्टन होने के बावजूद भी वहां पर राज्य बरकरार है इसलिए जो यह मार्श्वादी सिद्दान्त है वनितांत ऐ विवारी कहे जातर विद्वानों तो यहां तक कह दिया है कि वास्तिक र शिद्दान्त की सार्थक्ता रहेगी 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 ठीक है अच्छा इसके बाद हम निश्कर्ष की बात करते हैं अब निश्कर्ष रूप में मैंने लिखा है कि व्यक्तिगत संपत्ती के कारण वरक विवेद बढ़ा अर्था अब यहां पूरे मार्श्वादी सिद्द हो जाता है संपत्ति का सित्व में आ जाता है तो व्यक्तिगत संपत्ति के कारण वरक विवेद बढ़ता है वरकों में संगर्ष होता है और जब वरकों में संगर्ष होता है तो ऐसी स्थी के अंतरगत वास्तों में जो संपति साली वरक होता है जो सतादारी वरक होता है वह सताधारी वरग को कानून की आवसकता होती है किसकी आवसकता होती है कानून की आवसकता ही और कानून की आवसकता ही राजिक पत्ति का आधार है मतलब फिर इनको कानून की आवसकता होती है और जब कानून की आवसकता होती है जिससे की संपत्ति वान वरग अपने जीवन की अपनी संपत्ती की रक्षा कर सके, सिर्मिक मजदुरों का सोशन कर सके, इसके लिए फिर ये क्या करते हैं, पुलिस सेना कानून न्याले साहिते, धर्म का प्रियोग, मजदूर सिर्मिकों का सोशन दमन और तैचार करने के लिए करते हैं, इसलिए कानून की आवसकता ही राज राजे की उत्पत्य का आधार है, यह मार्षवादी सिध्दान्त का निश्कर्श्या निचोड हो गया। जब वरग नहीं होगी तो फिर राज्य की कुई आउसकता नहीं होगी और अन्त पह राज्य लुप प्राय हो जाएंगे यह मार्च्वाद का अंतिम लक्ष है लेकिन अभी तक इस लक्षे की प्राप्ती नहीं हुई है और वहिश्य में होना भी नहीं है क्यों क्योंकि वास् यहां प्लेटो अरस्तु की बातु में दम है सचा यह कि राज्य एक सवाबाविक सनस्ता है एक प्राकृतिक सनस्ता है एक नैतिक सनस्ता है अर्थात वास्तों में अरस्तु की अंत में बात पूर्ण तया सत्ते साबित होती है क्या कि भाई जो व्यक्ति यह कहता है कि मुझ तो गत्वा राजे लूप पिराई हो जाएंगे, राजे समाप्त हो जाएंगे, तो ये डेफिनेटली एक है, ये भारी बात दिखाए दिती है, बिना राजे के काम नहीं चल सकता, ठीक है, ये हो गया राजी कुत्पत्ति का मार्चवादी सिदान्द, मुझे पूरा विशु ये स्वेटा, ओके, थेंक वेरी मुच, थेंक वेरी मुच, थेंक वेरी मुच